सोलन के कंडगाट में प्रदीश का एक मात्र महिला बहु तकनीकी संसान अब पहले की तरह अपनी सेभाय दे रहा है। चलते अब फिर से पहले की तरह भारी संक्या में चात्राइं चिक्षा ग्रहन कर रही हैं। आजकल चात्राओं की प्रिक्षाएं भी चल रही हैं। करोना टेस्ट करवाय जा चुका है। किसी वे तरह की ढील संसान दौरा नहीं दी जा रही है। सभी तरह की साबधानिय संसान दौरा रखी जा रही है। उन्म कहा कि क्रोउन काल के बाद पहली बार शात्राइं प्रिक्षा भी दे रही हैं। शिक्षा का स्लेबस जल्द पॉन हो और चात्राओं की शिक्षा में कोई बिलंब ना हो इसके लिए हर संबब प्रयास के जा रहे हैं। यहां पर स्टाफ वालों के अभी लगबग अधे ज्यादा स्टाफ वालों कोई टेस्ट कर वा लिए थे जब स्टार्ट हुआ था और मैस वर्क यहां पर चार होस्टल्स हैं उनमें 142 चात्राइं रह रही हैं और जो हमारे मैस वर्कर्ज हैं मैस शुरू करने से पहले उनके भी हमने कोविट टेस्ट कराए तो सबके टेस्ट नेगिटिव आए हैं और अभी जो यहां पर एक्जाम चल रहे हैं उसमें एक्जाम शुरू हो गए हैं बच्चों के और फिफ समेस्टर के एक्जाम चल रहे हैं रीपियर्स के एक्जाम चल रहे हैं तो यह इनका समेस्ट जो आगला समेस्टर भी शुरू हो जाएगा बच्चों का आठ मार्च से क्योंकि बीच में वो थोड़ा time कम है हमारे पास अगला समेस्टर खतम भी करना है हमने तो आठ मार्च को शुरू हो जाएगा और लगबग जुलाई तक चलेगा समेस्टर यह और यहाँ पे लगबग 67 करमचारी जो है वो अपनी सेवाइं दे रहे हैं यहां पर टीचर्ज हैं और सौफ मेंबर्स हैं और यह एक मातर भू तिक्निकी है जो की करन्याओं का है पूरे स्टेट में